घर को तोड़ना परिवार को जारना कोई कॉंग्रिस से सीखे। कॉंग्रिस पर ये तंज कसा है बीजेपी के प्रवक्ता संजर श्रीवास्तों ने। उन्होंने कहा कि कॉंग्रिस का लीडर खुद को अस्थापित करना चाहता है पार्टी को नहीं। भेनेंदर साहू के बाहरी प्रत्याशी वाले बयान पर संजर श्रीवास्तों ने परक्टवार किया और खा कि कॉंग्रिस की स्विकारिता समाप्त हो चुकी है। सौ की संख्या को 15 साल में पार नहीं कर पाए। सरकार बनाने के लिए 15 साल और लगेंगे। और मैं तो यह कह सकता हूं कि एक राजनतिक दल के रूप में कॉंग्रिस की स्युकारिता लगबख समाप्त हो गई है। कॉंग्रिस अप रसांगिक हो चुकी है। 15 साल में वो यदि 2014 में वो 44 सिट पे रहते हैं, 2019 में 52 में आते हैं अब 99 पे पहुंसते हैं। सो की संख्या भी ये 15 साल में प्राप्त नहीं कर पाते हैं, तो सरकार बनाने के लिए इनको 15-20 साल और लग जाएंगे। और कॉंग्रिस कभी संख्या अधारित पार्टी नहीं रही है, कॉंग्रिस नेता अधारित पार्टी रही है, कॉंग्रिस परिवार अधारित पार्टी रही है, कांधी परिवार के नम पर चलने वाले, नेताओं के पीछे चलने वाले, ये पार्टी है, इसलिए आज संख् मरमनिता है ये इनकी निश्क्रिता सब्सक्राम निश्क्राइल पूछर्ण कृषै Ugh उसका मूल कारण यही है कि टीएस सिहदेव जी की अंदर से कुछ प्लानिंग हो मुझे लगता है कि आज टीएस सिहदेव ज्यादा प्रसंद होंगे विदान सबाद चुनाओ वो हरे थे भूपेश वगे लोक सबाहर गे मामला बराबर का हो गया यही तो कॉंग्रेस की रिती निटी है इधार राजे में महतारी बंदन यूजना के लिए फॉर्म भरने की प्रक्रिया फिर शुरू होगी चुनावी आचार सहिंता के चलते प्रक्रिया रुग गई थी लेकिन अब फिर फॉर्म भरने शुरू होंगे महिला बाल विकास मंत्री लक्ष्मी रजवारे ने का है कि जल्द ही विभाग इसके बारे में निर्देव जारी करेगा योजना का अनुच्छत तरीके से लाब लेने के शिकायतों पर मंत्री ने कहा कि ऐसे शिकायतों की जाच होगी अभी आप सभी के माध्यम से ही संग्यान में आया है कि ऐसे कुछ आय हुए हैं तो उसका निर्दिशर करवा कि आज इकाजियों के माध्यम से सर्गुजा में मतदाताओं के लिए नोटा विरोध का माध्यम बनता जा रहा है यही वजाए कि 2024 लोग सभाचुनाओं में सर्गुजा संसदी सीट पर एक बार फिर नोटा तीसरे नंबर पर आया है 2014 के लोग सभाचुनाओं में नोटा को 31,104 वोट मिले थे 2019 में 29,265 वोट और 2024 के लोग सभाचुनाओं में 28,121 वोट और अब यह तीसरे नंबर पर है नोटा के प्रती जो लोग है जो तरह से दबा रहे हैं उससे सर्गुजा के जन प्रत्रिनीदी परिशान है समाज सास्रियों का मानना है कि जनता का विश्वास राजनेतिक दलों में कम हो रहा है जनता की अप्यक्षाय पूरे नहीं होती है, तो जनता जो जन प्रतिदी है, उनके विरूद नोटा का विकल्ब चुनती है, कहीं न कहीं ये जन प्रतिदियों से नाराजगी नोटा में ज्यादा मताने का कारण है, ये कहीं न कहीं हमारी जो प्रजतांत्रिक ब्योस्था है, हमारा जो पॉलिटिकल सिस्टम है, कहीं ऐसा तो नहीं कि इस पर जनता का विश्वास कम हो रहा है, सारे जन प्रतिदियों को, चाहे वो किसी भी राजनेतिक दल से हो, इस बात पर गंभीरता से विचार करना चाहिए इस बार इस बार लोगों ने ख्याल रखा कि उन्हें साइब दोनों प्रक्याशी पसंद नहीं आ रहे थे और जिसको भी विरोध प्रगट करने का विए तरीका बना करके रखा हुआ है, सरगुजा में नोटा को प्रती लगातार जागरूपता बढ़ते जारी है, और इस हमोई पसंद नहीं है, इसलिए हमारा यह विरोध प्रगटर दर्शन है। शिकायत के बाद P.W.D. अधिकारी ने नोटिस जारी कर जांच के आदेश दिये हैं। इस गबन का मामला सामने आया, 49 लाग से जादा के गबन के आरूप लग रहे हैं। खरीदी केंदर के कंप्यूटर ऑपरेटर पर F.I.R. भी दर्ज की गई है। अखरार धान खरीदी केंदर का यह पूरा मामला है। अब सख्त कारवाई से गड़वड़ी करने वालों में हड़कम मचा हुआ है। बलोदा बाजार में फिर से डायरिया का प्रकोफ है, पलारी विकास खंड में फिर से डायरिया के केस आए हैं। लोगों को उल्टी दस की शिकायत हुई। छे से जादा मरीज अस्पताल में भरती हैं। इतना ही नहीं डायरिया से सतर साल के बुज़ग की कल मौत हो गई थी। पंद्रह दिन पहले ही पलारी ब्लॉक के कई गाउं में डायरिया फैल गया था। तब पचास से जादा लोग डायरिया के शिकार हुए थे। और अब एक बार फिर डायरिया फैल रहा है बलॉदा बाजार में। जगडलपुर में विश्वकी सबसे बड़ी कुटमसर गुफा चार महीने के लिए बंद हो जाएगी। समय पर मौनसून के बस्तर पहुँचने पर प्रबंदन ये फैसला लिया है। कागेर घाटी राश्टी उध्यान में कुटमसर गुफा है। इसे देखने के लिए हजारों के संख्या में परेटक यहां पहुंसते हैं। बारिश में गुफा के अंदर पाणी भरने का खत्रा बढ़ जाता है, अब चार महीने तक परेटक कुटमसर गुफफा को नहीं देख पाएंगे। गुफा को चार महीने के लिए बंद किया गया है चुकि पानी भरने का खत्रा रहता है और अब बस्तर में यह माना जा रहा है कि वक्त पर ही मौनसून पहुचेगा और यही वज़ा है कि अब यह फैस्ला लिया गया है इस गुफा को बंद कर दिया जाएगा कुटमसर गुफा है कांगेर घाटी राश्च्री उध्यान में वैली नेसन पार्क ये अंदर है कुटमसर एक केव है केव में पानी भानने की संभावना बनी रहती है इसको ध्यान में देखते समानता 15 जून के बादा गर पर साथ बढ़ जाती है तो बंदर दिया जाएगा पार कि पुझे में तक बंदर रहेगा साथ 15 जून से एक्टूबर तक कि है और इसी के साथ इस वबलेटन में इतना